जय हिंद दोस्तों। दोस्तों, आपने जनरल सतबीर साहब के ट्वीट में कई बार देखा होगा asli OROP की मांग करते हैं। अब ये asli OROP आखिर है क्या, ये आपके दिमाग में भी सवाल उठ रहा होगा। इस सवाल का जवाब ढूंढने के लिए मुझे काफ़ी पीछे की जो हिस्ट्री है OROP की, उसकी थोड़ा स्टडी करनी पड़ी। अब asli OROP कहीं पर रिटर्न में तो है नहीं कि भाई asli OROP ये ये है, लेकिन जो मैंने एनालाइज किया है, विश्लेषण किया है, उससे जो है कुछ जो पॉइंट निकल के आ रहे हैं वो मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि इंडियन एक्स-सर्विसमैन मूवमेंट काफ़ी समय से जो है one rank one pension की लड़ाई लड़ रही है। जब 2015 में सरकार के द्वारा OROP को लागू किया गया तो इंडियन एक्स-सर्विसमैन मूवमेंट के द्वारा इसका स्वागत किया गया, लेकिन उसमें कुछ पॉइंट्स ऐसे थे जिन पर इंडियन एक्स-सर्विसमैन मूवमेंट की तरफ से असहमति जताई गई और उन्होंने भी अपने पॉइंट रखे कि गवर्नमेंट को OROP जो लागू करनी चाहिए इन पॉइंट के हिसाब से करनी चाहिए, तभी जाके जो है यह एक asli OROP मानी जाएगी। एक पॉइंट था इसमें कि गवर्नमेंट को जो है OROP का रिवीजन जो है हर साल करना चाहिए, जबकि गवर्नमेंट ने जो है पहले 10 साल की बात चल रही थी, लेकिन गवर्नमेंट ने बाद में इसे 5 साल कर दिया। हालांकि इसमें इंडियन एक्स-सर्विसमैन मूवमेंट ने कहा कि एक साल नहीं तो कम से कम 2 साल में तो इसका रिवीजन होना चाहिए। उनका तर्क इसके पीछे यह था कि 5 साल एक बड़ा लंबा समय हो जाता है और जो one rank one pension की उनकी मांग थी कि जो जूनियर है उनकी पेंशन जो है सीनियर से ज़्यादा किसी भी हालत में जानी नहीं चाहिए, कि चाहे वो पहले कोई काफ़ी पहले आ गया होगा कोई सीनियर और कोई जूनियर आ रहा है अभी, उसको 5 साल का गैप मिल गया, तो इस गैप के दौरान जो है, अ, जूनियर की पेंशन जो है ज़्यादा बढ़ी हुई रहेगी, तो वो चीज़ इतना लंबा समय नहीं मिलना चाहिए। हालांकि जब वो रिवीजन होगा तो सीनियर जो है आ जाएगा अपनी जगह पे, लेकिन वो बीच का गैप नहीं होना चाहिए। इसलिए जो है इंडियन एक्स-सर्विसमैन मूवमेंट की यह मांग थी कि इसे एक नहीं तो कम से कम 2 साल में वो भी ऑटोमेटिकली रिवीजन इसका होना चाहिए। जबकि गवर्नमेंट का जो 7 नवंबर 2015 का नोटिफिकेशन है उसमें सीधा लिखा हुआ है कि in future the pension would be refixed every 5 years, यानी कि हर 5 साल में पेंशन को रिफिक्स किया जाएगा। आईएसएम का दूसरा पॉइंट यह था कि जो पुराने रिटायरी हैं उनकी पेंशन, जो नए रिटायरी हैं उनकी मैक्सिमम स्केल है जो पेंशन का, उनके बराबर उनकी पेंशन होनी चाहिए। जबकि गवर्नमेंट ने अपने नोटिफिकेशन में क्या दिया था कि pension will be refix for all pensioner on the basis of the pay average of minimum and maximum pension of personnel retired in 2013 in the same rank and with the same length of service. तो गवर्नमेंट के मुताबिक जो पुराने पेंशनर हैं उनका जो है मैक्सिमम और मिनिमम के हिसाब से जो एवरेज पेंशन है उनको वह दी जाएगी। हालांकि जो इसमें जो मैक्सिमम पेंशन अगर जो ज़्यादा ले रहे होंगे उनकी पेंशन प्रोटेक्टेड है।
एक था इसमें वीआरएस का मुद्दा। उस समय कहा गया था गवर्नमेंट की तरफ से कि जो वीआरएस हैं, वॉलंटरी रिटायरमेंट ऑफ सर्विस हैं, उनको जो है OROP का लाभ नहीं दिया जाएगा। इस पर जो है इंडियन एक्सर्विसमैन ने धरना भी किया था, भूख हड़ताल भी किया था, इसके लिए जो है आमरण अनशन पर भी बैठे थे। इंडियन एक्सर्विसमैन मूवमेंट का यह कहना था कि सेना में वीआरएस नहीं होता है, सेना में प्री मैच्योर रिटायर्ड होता है और एक जवान की जो मिनिमम पेंशनेबल सर्विस होती है 15 साल होती है, उसके बाद कई कारणों से जो है वो जो है वॉलंटियर जो है रिटायरमेंट ले लेते हैं और वह अपनी पेंशनेबल सर्विस पूरी कर चुका होता है, इसलिए जो है उनको OROP का लाभ मिलना चाहिए। और उनका बोलना था कि अगर ऐसा लागू किया गया तो 40% के करीबन जो है जो डिफेंस पेंशनर हैं वो OROP के दायरे से बाहर हो जाएंगे। हालांकि बाद में जब प्रधानमंत्री मोदी जी ने इस पर घोषणा करी तो उसके बाद जो है आईएसएम ने अपना यह भूख हड़ताल या आमरण अनशन तोड़ दिया था। अब आप कई सोच रहे होंगे कि प्री मैच्योर रिटायर वालों को नहीं मिलेगा या मिलेगा, तो इस पर दोनों चीज़ें हैं, मिलेगा भी और नहीं भी मिलेगा। कुछों को मिलेगा और कुछ को नहीं मिलेगा। इसके अलग-अलग पहलू हैं, कुछ आर्मी रूल्स हैं। मैंने इस पर वैसे वीडियो बनाया हुआ है, लेकिन प्री मैच्योर रिटायरमेंट में वो कौन-कौन हैं जिनको जो है OROP का लाभ मिलेगा, इस पर मैं कोशिश करूंगा एक वीडियो बनाने की और आपके सामने पेश करने की उसको। अगला आता है जुडिशियल कमेटी। जी हाँ दोस्तों, जो यूनियन उस समय धरना दे रही थी, एक्सर्विसमैन धरना दे रहे थे OROP के लिए, तो उन्होंने कहा कि जो गवर्नमेंट ने ये नोटिफिकेशन लेकर आई हैं इसमें काफ़ी कमियां हैं और उसको उस पर सुधार किया जाना चाहिए। तो गवर्नमेंट ने जो है जस्टिस एल नरसिम्हा रेड्डी की अध्यक्षता में एक जुडिशियल कमेटी का गठन किया, जिसने कि जो है छः महीने में अपनी रिपोर्ट इसकी विसंगतियों पर देना था, जो कि गवर्नमेंट ने 7 नवंबर 2015 को लेटर जारी किया था। जबकि जो है जो वहाँ पर यूनियंस थी उनकी मांग यह थी कि इसमें एक सदस्य को न रखा जाए, बल्कि जो है 5 सदस्य इसमें होने चाहिए, 3 सदस्य वेटरन्स के हों, एक मेंबर जो है आर्मड फोर्सेस का सर्विंग कोई ऑफिसर हो और जो है एक जो है गवर्नमेंट की तरफ से कोई भी हो, और यह जो है एक महीने के अंदर सीधा रक्षा मंत्रालय को अपनी रिपोर्ट सबमिट करें। क्योंकि उनका मानना यह था कि जुडिशल कमेटी में केवल एक जस्टिस मेंबर का होना उनको काफ़ी समय लगेगा और वो जो है आर्म्ड फोर्सेस के बारे में उनको इतनी जानकारी नहीं है जितना कि एक्सर्विसमैनों को है और जो सेना के अंदर सर्विस कर रहे हैं, तो वो ज़्यादा अच्छी प्रकार से इस पर जो है विश्लेषण करके इसकी विसंगतियों को जो है सरकार के सामने रख सकते हैं। इसके अलावा इंडियन एक्सर्विसमैन मूवमेंट का यह कहना था कि गवर्नमेंट ने OROP की यानी कि one rank one pension की डेफिनेशन को लागू करते समय बदली कर दिया गया है। जो इसका असली मकसद था one rank one pension, यानी कि एक रैंक और सेम लेंथ ऑफ सर्विस में सेम पेंशन मिलनी चाहिए, तो अब जो है जो गवर्नमेंट ने इसको बदली किया कि वन रैंक मल्टीपल पेंशन, जैसा कि इसमें कहा गया है कि एवरेज दिया जाएगा। तो दोस्तों ये कुछ पॉइंट हैं जिनकी मैंने आपके साथ चर्चा करी है। ये लिखित में तो कहीं आपको मिलेंगे नहीं कि ये asli OROP है, कोई कानून नहीं है asli OROP, लेकिन इन पॉइंटों का मैंने एनालाइज करके, विश्लेषण करके मैंने निकाले हैं आप लोगों को समझाने के लिए, ताकि आप समझ सको कि आखिरकार जो है जिस asli OROP की जनरल सतबीर साहब बात करते हैं आखिर वो है क्या। तो मैंने तो इसका अपने जो प्रकार से इसका विश्लेषण किया वो ये है, हो सकता है इसके अलावा भी कोई पॉइंट हो या इसमें से कोई पॉइंट ना भी हो, लेकिन जो मैंने विश्लेषण करा तो कुल मिला के यही पाया कि तकरीबन यही हैं। अगर आपके दिमाग में भी कुछ ऐसे पॉइंट हैं कि जनरल सतबीर साहब की asli OROP का मायने क्या है, तो आप भी जो है इस वीडियो के कमेंट्स में लिखकर बता सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो मैं यहीं पर समाप्त करता हूं। जय हिंद, वंदे मातरम।